हेलो जी नमस्ते साथ स्रेया काल असलाम वालकूम असी आज रियाक्शन करांगे दे ग्रेटेस्ट बैटल ओफ हरी सिंग नडवा जी इते विडियो और यह विडियो डला है सक्सेस दर रहा चैनल पर और जो वीर जी है ना सक्सेस दर रहा वाले वो बहुत अच्छी अच्छी स्टोडीज लेकर के आते हैं पंचाबी बायोग्रफी लेकर के आते हैं तो प्लीज आप इनका चैनल जरूर चैक आउट करना मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है तो यहां से वहां पहुँच कर के प्लीज इनको बहुत चारा प्यार दो पिकस ही डिजर्व दि स्टोडीज लेकर के आते हैं 100% सच्ची होती हैं और बहुत अच्छी तरीके से पेश करते हैं तो एक बर आज इनकी इस पूरी स्टोरी को सत्य घटना को सुनते हैं एक चीज से पहले मैं यह भी बोलना चाहती हूं कि पंजाब के लोगों ने जो मुझे प्यार दिया है में परिखने के लिए प्रवा पंजाब के अच्छा लगता हैं जब आपको अच्छल में 100-500 लोग अपनी बहन बोलता हैं तो उस चीज के लिए बहुत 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 थांक्यों मेरी सारे पंजाब के प्रवा लोगो को प्रालोगों को वड़े प्राओं को वीर जीयों को अभी इस रियाक्शन को स्टार्ट करते हैं उसके बार डिस्कुस करेंगे कि स्टोरी कैसी थी और कैसे अनों ने प्रिजेंट करी मैं बहुत एक्साइटेड हो क्योंकि मैंने हरी सिंग नडवा जी की बयाओग्रफी देखी थी उसका मैंने रियाक्शन विडियो आई बाटन पर लगा रखा है आप सर्च कर सकते हैं उसे और वो बयाओग्रफी देखके मैं बहुत चौक गई थी एक वो होता है ना कि आप सर हलो वहाँ वहाँ पर कॉमेडी कांटन रहता है सो यूव डेपनेटली इंजोड़ अब इस विडियो को शुरू करते हैं हाँ जी वाहिगुर जी का खाल साव वहिगुर जी की फटे पिछले काफी दिना तो यूट्यूब इंस्टाग्रम ते हर थां थां थे प्यार परे मै हैं व्यादी व्यस्तता करके वीडियोज ओन्विस थोड़ी देरी हो गई जीदेली में हथ जोड़के माफी मंगदा हां पर एक वर फेर तो तो दवीर सिके तासनल जोड़े शांदार वीडियोज लेके तवड़ी सिवा विच आजर है ते आओ हुन आजदे इतहासवल सिखानो कई महीने तक अड़ी चोटी दा जोर लोना पया इस जंग दोरान सेंकडे सेख सिपाई शेहीद हो गए शेरे पंजाब मारजा रिजी सिंग्दियां सज्जियां खबियां बहां के जैन वाले सरदार हरी सिंग नलुआ ते सरदार निदान सिंग पंज हथा वर गे म पहां जरनेल ऐनी बुरी तरह जखमी हो गए कि उननों कई महीने तक बिस्तर ते पैके मोत नाल जूजना पया इस जंग दोरान सिखाने शहादत ते समर्पन दा एहोजा प्रदर्शन किता के दुश्मन तरदियांवी वेक के पुबा निकल गियां कीसी ए इतास जानांगे शुरू तो अंत तक पर शुरू करन तो पहला जे तुसी इस चैनल ते नमें आये हो ते जहां ए वीडियो तो अनू किसे अपने ने वटसेप या किसे होर प्लेट फरम ते शेयर किता है तो यूट्यूब ते आके सक्सेस तरह यूट्यूब चैनल नो सिस्क्राइब जरूर कर लेओ तान जो सिकतास नाल जोड़े इस तरह दे शांदर वीडियो तो आड़े तक पहुंच दे रहे हैं पर आए दिन गवांडी सुबे मुलतान चों हाकम मजफर कान दे जनता ते अत्याचार ते अपनिया मनमर्जियां चलोण दिया खबरा ओंदिया रेंदिया सन लगातार वदियां इना खबरा नू ठल पोन लई आखरकार मारजा रंजी सिंग नू मलतान ते चड़ाई दा हुकम देनाई पया चारे पास्यों पया वड़ी फोजदा केरा ते सत्वे इसमान तक पोंच दिया जिकारें दिया अवजजा ने मुझफर खान दे होसले नू डुला दिता ते उसने नो लकर पे निजराना पेंट करके खाल से दिया दीनगी मन लई सिक फोजा ने दबारा हमला किता ता उसने हथ जोड के माफी मंग लई इससे तरह लगबग चार सालां दे विचो तिन वार भागी होन तो बाद माफी मन के अधीनगी मन दा रहा ते आखर कार चौत्ती वार और कुछ जिहादियां देनाल बागी हो गया ते मिलतान दे के लेते चारे पासे उनती तोपा भीड़ के केराबंदी करके बैठ गया इस वार मुझफर खांदा पका हल करन दे इरादेनाल वड़ी फोज लेके मिलतान दे के लेते केरा पाया गया सरदार हरी सिंग जी नलुआ, सरदार शाम सिंग जी अटारी, बाबा काली फूला सिंग जी, ते सरदार निदाहन सिंग पंज हथा वर गे खाल सा राज दे एक तो एक वद चड़ दी कलावाले जरनेयल इस समय फोज दी अगवाई कर रहे सं आकर कार जंग शुरू होई, दो में पास यो तोपा ने अगवरोनी शुरू कर दिती दसन यो गल है के मुलतान दा किला ओस समय दुनिया दे सब तो मजबूत किलिया चो एक गिनेया जान दा सी उस दी फसील एनी मजबूत सी के तोपा दे गोलेया दा उस दे कोई खास असर नहीं हो रहा सी ओदरो मुजफर खान दिया तोपा दे खुले मू रडे मदान चे ते नात सिक फो जानू बड़ी असानी ना लुकसान पुचा रहे सन एसे तरह दिन ते दिना तो महिने लंग दे गए पर जंग जारी रही दोहां चो कोई पिछे हटन नू त्यार नहीं सी पिछे जेक हॉलिवड मूवी आई सी दा किंग और्थर एदेच एक हथियार दी वर्तो वखाई गई है एक मिट्टी दे बरतन विचे बरूद तेल ते वड़ेवे आदी पाके उसनो वरोधी तरते सुटेया जानदा सी एस हथियार नो फाइरिंग पोर्ट या फिर अगन हंडी किया जानदा है शिरी कलगी तर पाजशादिया फोजा नेवी नंदपुर सैब्धिया जंगा विच एस सत्यार दी वर्तों कीती सी सिक जर्नेला ने जुगत बनाई के जे तोपा असर नहीं कर रही है ता क्यो ना किले दी फसील चे बरूद पर के उड़ा दिता जावे एस कामदा जिमा चुक्या सरदार हरी सिंग नलुआ ते सरदार निदान सिंग पंज हत्था ने एदोवे जर्नेल जदो अपने कुझ साथिया नाल किले दी फसील विच बरूद पर रेसन ता दुश्मन फोजिया ने उतो अगन हंडिया नाल हमला कर दिता जेडा बरूद सिंगा गोल सी ओवी फट गया सरदार निदान सिंग पंज हत्था ते सरदार हरी सिंग नलुआ बुरी तरा जखमी हो गए अइनी बुरी तरा कि अगले कुझ महिने उना नो बिस्तरते पैके मोत नाल जंग लड़नी पई एक अबर जदो लहूर दरबार विच माराजा रंजी सिंग तक पहुंची तो ओवी अंदर तक हैल गए अपने साथियां दी सुक मंगल लई उना दरबार सेब जाके अरदास किती जदो माराजा अरदास करके वापस आ रहे हैं तब परकरमाच संजोग वजो उना दे मिलाप पंगी मिसल दे जत्तेदार सादू सेंग जी नाल हो गया पुच्छन लगे माराज तो अड़ेचेरे ते एनी उदासी क्यों चाही है कीगल सब सुक सानता है माराज ने जवाब दिता खालसा जी मेरी चिंता दा कारण मुल्तान दे हलात हैं तिन महिने बीट गए हैं किलेदी के राबंदी कीतियां तिन सो तो वद से क्षे इद हो चुके हैं मेरिया सज्जियां खबियां बहांवर गे जर्नेल मर्क बिस्तरते पे मोतनाल जूज रहे हैं पर हजे तक किलेदी फसील पे दीनी जासकी माराज तोपां गड़ियां ने जंगे मेदान विच कालसा जी सूर्ज मुखी भी ओते है जफर जंग भी ओते है ते जंगे बिजली भी पर किलेदी फसील एनी मजबूत है के सब बेएसर थाबित हो रही हैं सादू सेंग जी ने कहा माराज क्यों आप जम जमा तोप अजमा के वेखिये जम जमा नो ओस समय दुनिया दी सब तो खतरनाक तोप मननेया जानदा सी एस तोप नो बुणों विच एना तंबाते पितल लगया सी के नेड़े तेड़े दे पिंड़ा चो सारे तातू दे बरतन कठे कर ले गए सन इसे तोप दे दमते ही अबदाली नो मरट्यां दा सेर्मिदन विच खामया भी हासल होई सी इताहास दस्ता है कि ओस जंग विच कुल एक लख मरट्य शहीद होई सन जीना चुच चाली हजार तकली इस तोप ने शिकार किते सन पंगी मिसल ने जदो एक जंग विच अबदाली तोप खो लई ता इसनों पंगियां वाली तोप केहा जान लग पया सड़े 14 फुट लंबी इस तोप दी नाली विच एक वार विच एककी किलो बुरूद पेंदा सी रत तो रात इस तोप नों मुल्तान पुचाया गया जदो है तोप निशने लिए त्यार किती गई ता आतिश बाज तोपची सिंग ने शिष्ट लाके दस दिता के जे एकको थांते निशना बनके वी गोले दागे जान तक किले दी कंद विच पाड़ पह जाऊगा पर मुद्दा ए है के अंदर दुश्मन पूरी त्यारी विच बेटा है अंदर जाऊगा कोण बाबा अकाली फुला सिंग जी ने किहा के ओ जमेवारी साड़ी पाड़ पहनते सब तो पहला मैं अपने पजा सिंगा दी टुकड़ी लेके अंदर जाऊँगा हुन एस तो अगे दी कटना फारसी दी किताब जंग नामा मुल्तान विच दर्ज है ते एस दा लिखा रही है सयद गुलाम जलानी जो दुश्मन तर दा जसूस सी ते ओसमे सूले ले सिक बाने विच ओते विचर रहा सी कहन लगा के जदो तोब दा पहला गोला चलिया ता एंज लगा जमें मुल्तान दी पूरी जमीन है लगी होवे दुज्जा गोला चलिया ता एंज लगा जमें सारा किला ही टेहटेरी हो जाऊगा किले दी फसील विच एक छोटी जी तरेड पैगई तिज्जा गोला चलिया ता सिखान दे चेरियां ते लालिया चागियां के हुन किले दी फसील विच पाड़ पै जाओगा ते असी अंदर जावांगे ते मुझे फरकानू कतल करके जन्तानू जुल्म तो मुक्त करादांगे पर शायद हजे सिखान दे सबर्दा इमतिहान बाकी सी एकोदम तोप चलनी बंद हो गई फोज विच पगदर जी मच गई गलानी के अंदर मैं वी सिखान दे पेस विच उत्थे ही सां मैं तोप वाल वद्दे एक सिख नू पुच्छा के खालसा जी की हो गया जवाब मिलया क इस तोप तो बड़ी आस सी पर तोप दा खबा पया टोट गया है तोप अनबैलंस्ट होके डिग पई है अईनी छेती मिस्तरी नहीं मंगाई जा सकते तो तो मजफर खांदिया उनत्ती तोप पा रड़े मदांच खड़ी फोशते गोले वर आ रही हैं बड़ी माड़ी हाल सुप पावक जी गल है के बारांबोर दी मदूच ग्रामा देविच बरूद पेंदा है तावी मोड़े नू काफी चटका लगदा है ते जेड़ी तोप च एक वार्च एककी कुलो बरूद पेंदा हुए ओदा चटका किना जबरदस्थ होगा जलानी केंदा मैं बड़ा ख दुखा है कैसी गुरू तो अपनी कौम तो जन्ना कुर्बान कर देने हां पर हुण जो तो तोपची ने मोड़ा देन ली किया है तो ये सारे एक दुझे नू फड़ फड़ के खिच ले हां पर केंदा मैं जो तोप दे कोल गया ता नजाराई कुश होर सी सेख एक दुझे नू खेच खेच के आप अगे हो रहे सन कोई केंदा सी पहला मोड़ा मैं देना है दुझे केंदा सी पहला मोड़ा मैं देना है ओसी समय उन्हादा जथेदार समने आया केंदा खालसा जी रोक जाओ सारे तो अड़ा आगू तो अड़ा जथेदार कौन है केंदे खालसा जी तुसी केंदा फिर सारे लाइंच मेरे पिछे आजाओ पहला मोड़ा मैं देऊंगा एह हुंदेशन कौम दे असल लीडर ओ लीडर नहीं जो कौम दे शेहिदांदियां लाशा प्रकरमाच पईयां होन ते आप हथ कड़े करके बाहर आ जाना जथेदार ने तौप नू मोड़ दिता ते तौपची संग ने अगला दिती एक गोड़ा चल्याते तमाके दे नाली जथेदार दे शरीर दा तुमबा तुमबा चितड़े ओड़ गए जिलानी केंदा एव एक के मेरियां पुबा निकल गियां केंदा मैं दावे नल कह सक्दा हैं के जेड़े स्पईयां ने किले जे मूच आगे होने जलानी केंदा मेरे समने स्तारा गोड़े चल्ले एक पसे किले दी फसील वीच पाड़ वादा गया ते दुझे पसे स्तारा सिंगा ने जिसम तुमबा तुमबा करके हवा विच ओड़ दे रहे केंदा मेरे मन वीच आया जलानी सिखा वर गे कपड नो लिखूगा कोण ए बहादरी इताहस दी रेत विच गुम हो जाओगी अगली पीडी तक नहीं पहुंचूगी तू ता बादशावलो पत्र परे रखें तेरे हिसे इसे ताहस नो संबड़ दी सेवा आई है आकर कार किले दी फसील विच पाड़ पैगया तब तो पहला अक हाल से दा चंडा चुला के मुल्तान विच भी हले मीराज काइम कर दिता सो एस ही मुल्तान दी जंग दा मानियों की तहास एक एहोजा बहादरी पर या किस्सा जिसनों सुननतों बाद हर एक सिक्दा सिर्मान नल उच्चा हो जाओगा पर बड़े ही अवसोस दी गल है कि उपवाली बात आई ना मेरे लिटरली रॉंग ते घड़े हो गए क्योंकि हर ऐसा पॉसिबल है क्या हो ना मैंने कभी भी अपनी लाइफ में ऐसा इतिहास नहीं सुनाया जहां पर इतनी बड़ी कुर्बानी दे दी हो किसी ने जान की कुर्बानी बहुत लोग देते हैं प तो मुझे लगता है कि बिलकुल सही बोला और होना भी चाहिए इफ यू आर असे कि यू अर पंजाबी यू शुड बी प्राउड अफ यू कल्चर और जब अपन इतने इतने स्ट्रॉंग हिस्ट्री से बिलॉंग करता है तो अपने को एक गर्फ होना भी चाहिए बोले सो इसी भी स्टोरी सुन लो आपके रॉंग टे खड़े हो ही जाएंगे उनकी बायोग्रफी देख लो उनकी स्टोरी सुन लो इट्स जस्ट यू फील हिस साक्रफाइस के जो उन्होंने किया है इस दुनिया के लिए बहुत बड़ी बात है और यार कैसे आजकल के जितने भी पीडे के बच्चे है सब वो लोग अगर इन स्टोरी को सुनेंगे कि इस इस वाट वस्टेफाइस देड़ ताकि आज हम पीस में रह सकें शेयर इस वीडियो आप जुतना शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंश के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा लाइक करिएगा और चैन आपको अपडेट्स मिलते रहें